Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या है कि multiply minus thirteen and minus twenty using Booth's algorithm, ठीक है फ्रेंड्स। सो हम booths algorithm का यूज करके हम ये क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, minus thirteen multiply by minus twenty, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले आपके आपको booths flowchart क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, जो कि कुछ इस प्रकार से है। स्टार्ट करते हैं। एसी की वैल्यू हम ज़ीरो सेट करते हैं, क्यू वन हमारा वन बिट रजिस्टर है, एम हमारा मल्टीप्लिकेंट यानी ए मल्टीप्लाई बाय बी अगर होगा तो ए हमारा मल्टीप्लिकेंट होगा, ठीक है, यानी एम होगा, और क्यू हमारा मल्टीप्लायर it means B होगा। काउंटर हम एन नंबर तक चलेंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करेंगे। अगर हमारा Q zero Q one zero zero या वन वन आता है तो हम अरिथमेटिक शिफ्ट राइट परफॉर्म करेंगे, यानी किसको शिफ्ट करेंगे, ए सी क्यू और क्यू वन को, ठीक है। उसके बाद काउंटर से काउंट वन माइनस कर देंगे। उसके बाद अगर हमारा क्यू ज़ीरो क्यू वन जो है वो ज़ीरो और वन इसके बराबर आता है तो हम क्या करेंगे, A C equals to A C plus M perform करेंगे, ठीक है। अगर हमारा क्यू ज़ीरो क्यू वन को कंपेयर करने पर कुछ रिजल्ट इस तरीके से आता है, यानी वन ज़ीरो के बराबर आता है, तो हम क्या करेंगे, A C equals to A C minus M, ठीक है, ये परफॉर्म करेंगे। उसके बाद लास्ट में हम चाहे हमारा result Q zero Q one को कंपेयर करके ज़ीरो ज़ीरो आए या ज़ीरो वन आए या वन ज़ीरो आए या वन वन आए, सभी कंडीशन में एट लास्ट हम क्या करेंगे, ए एस आर परफॉर्म करेंगे, यानी कि अरिथमेटिक शिफ्ट राइट। उसके बाद हम काउंटर से माइनस वन जो है सब्ट्रैक्ट कर देंगे और फिर चेक करेंगे क्या हमारा काउंटर ज़ीरो के इक्वल हुआ है। अगर हो गया है तो हम प्रोसेस एंड कर देंगे, अदरवाइज हम इस लूप को बार बार रिपीट करते रहेंगे जब तक कि हमारा काउंटर ज़ीरो ना हो जाए। तो फ्रेंड्स ये था आपका booths flowchart, ठीक है। अगर आपको बूथ बूथ का फ्लो चार्ट समझने में और कोई प्रॉब्लम है तो मैंने पहले भी इसकी वीडियो बना रखी है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, आप वहाँ से जाकर देख लें। ओके फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले हम ये देख लेते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, पहले उसकी बाइनरी निकाल लेते हैं। जैसे कि minus thirteen multiply by minus twenty है, ठीक है। आप यहाँ फ्लो चार्ट में देख रहे हो ए सी हमारा ज़ीरो सेट है और क्यू वन हमारा ज़ीरो सेट है ऑलरेडी। एम हमारा क्या होगा यहाँ पर, एम हमारा माइनस थर्टीन होगा। ओके, तो माइनस थर्टीन की हमें बाइनरी निकालनी है। जब हमारा एम माइनस थर्टीन होगा फ्रेंड्स तो माइनस एम क्या होगा, थर्टीन, ठीक है। तो थर्टीन की बाइनरी निकालनी है। ओके, उसके बाद हमें क्यू निकालना, क्यू हमारा मल्टीप्लायर है यानी कि माइनस ट्वेंटी, ठीक है। तो माइनस ट्वेंटी को आपको बाइनरी निकालनी है। जब क्यू हमारा माइनस ट्वेंटी है तो फ्रेंड्स माइनस क्यू क्या होगा आपका, ट्वेंटी होगा, तो ट्वेंटी की बाइनरी निकालनी है, ठीक है। चलिए पहले हम इन सब की बाइनरी निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। आपको पता है ट्वेंटी की बाइनरी क्या होती है, वन ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन हम इसको सिक्स बिट रजिस्टर में रखेंगे तो हम एक ज़ीरो यहाँ ऐड कर देते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये आपकी ट्वेंटी की बाइनरी हो गई। ओके फ्रेंड्स, जब हमारे पास ट्वेंटी की बाइनरी आ गई है तो माइनस ट्वेंटी की बाइनरी निकालना आसान हो गया। कैसे? ट्वेंटी की बाइनरी का टू एस कॉम्प्लीमेंट अगर आप कर दोगे तो आपको माइनस ट्वेंटी की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। चलिए हम करके दिखाते हैं। जैसे कि ट्वेंटी की बाइनरी हमारे पास क्या है, zero one zero one zero zero, ठीक है। इसका वन एस कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, जस्ट अपोजिट हो जाएगा one zero one zero one one. Okay, अब वन एस कॉम्प्लीमेंट में आप प्लस वन कर दो, ठीक है, तो इसको ऐड करने के बाद आपको ट्वेंटी का टू एस कॉम्प्लीमेंट मिल जाएगा। चलिए ऐड करते हैं, one one zero one carry, one one zero one carry, one zero one one zero one. Okay friends, तो ये आपका जो है ट्वेंटी का टू एस कॉम्प्लीमेंट मिल गया आपको, ठीक है। तो ट्वेंटी का जो टू एस कॉम्प्लीमेंट होगा वही माइनस ट्वेंटी की बाइनरी होगी, तो क्या होगा, one zero one one zero zero. Okay friends, इसी तरीके से आपको थर्टीन की बाइनरी पता होगी, ठीक है। थर्टीन की बाइनरी क्या होती है फ्रेंड्स, वन वन ज़ीरो वन, लेकिन हम सिक्स बिट रजिस्टर लेकर चल रहे हैं तो डबल ज़ीरो हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं। ओके, ये आपकी थर्टीन की बाइनरी है। जब आपको थर्टीन की बाइनरी पता है तो माइनस थर्टीन की बाइनरी निकालना आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि जो थर्टीन की बाइनरी होगी इसी का टू एस कॉम्प्लीमेंट जो होगा वो आपका माइनस थर्टीन की बाइनरी होगी। कुछ इस तरीके से चलिए निकाल कर देख लेते हैं। थर्टीन की बाइनरी हमारे पास क्या है, zero zero one one zero one. Okay, इसका वन एस कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं, one one zero zero one zero. Okay, अब वन एस कॉम्प्लीमेंट में प्लस वन कर देते हैं फ्रेंड्स, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, थर्टीन की टू एस कॉम्प्लीमेंट यानी zero one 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 zero zero one one. ये आपके पास, ये आपका क्या है, थर्टीन की जो है two S complement. Okay friends, चलिए हम लिख लेते हैं क्या है, one one zero zero one one. ये आपकी माइनस थर्टीन की बाइनरी आ गई। I hope friends आपके पास सारी वैल्यूज आ गई हैं। अब हम प्रोसेस यानी कि इस क्वेश्चन को करना सॉल्व सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को करने के लिए आपके पास चार कॉलम होने चाहिए। किन किन चीज़ों का? पहला आपका ए सी होगा, ठीक है, दूसरा आपका क्यू ज़ीरो होगा, तीसरा क्यू वन होगा और चौथा कॉलम जो होगा वो आपका ऑपरेशन का होगा, ठीक है। इस तरीके से आप चार कॉलम बनाएंगे। ओके, उसके बाद आप ऑपरेशन करना स्टार्ट करेंगे। सो फ्रेंड्स, हमारे पास ये चारों कॉलम हो गए। अब देखना है हमें ए सी, ए सी हमारा पहले से ही ज़ीरो सेट करना है। ओके, हम सिक्स बिट रजिस्टर का यूज कर रहे हैं इसलिए हम सिक्स टाइम ज़ीरो लिख दिए। ओके, क्यू हमारा क्या है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्यू हमारा मल्टीप्लायर है, तो मल्टीप्लायर हमारा इसमें क्या है, माइनस ट्वेंटी। अब फ्रेंड्स हम देख लेते हैं माइनस ट्वेंटी की वैल्यू हमारे पास क्या है, one zero one one double zero, one zero one one double zero. Okay, Q one हमारे पास क्या है, ज़ीरो, वन बिट रजिस्टर है, तो हम इसको ज़ीरो सेट कर देंगे, ठीक है। अब हमारे पास सारी वैल्यूज आ चुकी हैं, अब हम इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, एक्चुअली ये क्वेश्चन जो है एक कमेंट में हमारे पूछा गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हो कमेंट किया गया है कि माइनस थर्टीन और माइनस ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो how many bits are required, ठीक है, how many bits are required to solve this question, यानी हमें कितने बिट रजिस्टर की ज़रूरत होगी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये क्लियर करना चाहती हूँ कि आपका जो मैक्सिमम नंबर है वो ट्वेंटी है और ट्वेंटी को आप फाइव डिजिट्स में लिख सकते हो बाइनरी में, ठीक है। तो मैं ये कंसीडर करके चलती हूँ कि आप एक डिजिट जो है वो एक्स्ट्रा ले लो, ठीक है, यानी सिक्स डिजिट। तो जब आप सिक्स डिजिट यानी सिक्स बिट रजिस्टर का यूज करोगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, तो it, it means कि जितने बिट का रजिस्टर आपका होगा उतने साइकिल में आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपको आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो आप सिक्स साइकिल कंप्लीट करोगे, सिक्स साइकिल जहाँ ही कंप्लीट होगा वहीं आपको इसका आंसर मिल जाएगा टू सिक्सटी की बाइनरी। ओके फ्रेंड्स, चलिए तो सबसे पहले हमें क्या करना, हमने सारी वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी है। उसके बाद हमें क्या करना है, क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करना है, यानी क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करना है। तो जब हमारे पास क्यू ज़ीरो और Q one equals to zero zero आया, ठीक है, तो हमें क्या परफॉर्म करना है, जब क्यू ज़ीरो क्यू वन को कंपेयर करने के बाद ज़ीरो ज़ीरो आया तो ए एस आर यानी अरिथमेटिक शिफ्ट राइट परफॉर्म करना है, ठीक है। अरिथमेटिक शिफ्ट राइट क्या होता है और एक नॉर्मल शिफ्ट राइट क्या होता है, इसको भी हमने एक वीडियो में ऑलरेडी बता रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां जाके ये चीज़ समझ सकते हैं। ओके, तो इसको हम A S R operation perform करेंगे, यानी एक बिट जो है वो राइट शिफ्ट हो जाएगी। तो ये वाली बिट आपकी इधर आ जाएगी, ये बिट इधर चली जाएगी, ठीक है। ऐसे ही ये सारी बिट एक बिट राइट शिफ्ट होगी, तो क्या हो जाएगा, ये ज़ीरो यहाँ आ जाएगा, ये वन यहाँ आ जाएगा, ये वन यहाँ, ज़ीरो यहाँ, वन यहाँ, ठीक है। एक स्पेस खाली है क्योंकि ये सिक्स बिट रजिस्टर है, तो ये ज़ीरो यहाँ आ जाएगा, ओके। ऐसे ही सेम ये सारे zero one bit right shift हो जाएंगे, ठीक है। और जो लास्ट बिट होगी हमारी वो एज इट इज़ यहाँ भी आ जाएगी, ठीक है, लास्ट वाले बिट, ओके, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स हमारा फर्स्ट साइकिल जो है वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हमारा काउंटर जो है वो सिक्स है, लेकिन ठीक है हमारा काउंटर जो है वो सिक्स बिट है, ठीक है। तो six minus one equals to five, okay, यानी कि अभी हमारा काउंटर जो है ज़ीरो नहीं हुआ है। इट मीन्स हम यही लूप दोबारा से रिपीट करेंगे, जैसा कि आप यहाँ फ्लो चार्ट में देख पा रहे हो। काउंटर जब तक ज़ीरो नहीं होगा तो यही लूप हम बार बार रिपीट करते रहेंगे जब तक कि हमारा काउंटर ज़ीरो ना हो। तो अभी हमारा काउंटर जो है वो फाइव है, ठीक है। तो हम नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं लूप, फिर हम क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करेंगे तो हमारे पास फिर ज़ीरो ज़ीरो आ गया। इट मीन्स कि ए एस आर ही हमें परफॉर्म करना है ज़ीरो ज़ीरो पर, ठीक है। तो यानी वन बिट राइट हो जाएगी, ये बिट इधर चली जाएगी, जो हमारी ये वाली बिट है हमने ऊपर के सारी बिट सेम उतार ली है। ए एस आर परफॉर्म करेंगे तो ये बिट इधर चली जाएगी, ये बिट यहाँ आ जाएगी, वन बिट सभी बिट जो है एक एक बिट राइट शिफ्ट हो जाएंगी, वो ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। और ये वाला जो ज़ीरो है ये वहाँ यहाँ आ जाएगा। अब ये सारे जो ज़ीरोज़ हैं वन बिट राइट शिफ्ट होंगे कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और ये लास्ट वाला यहाँ आ जाएगा, ठीक है। फ्रेंड्स हमारा सेकंड साइकिल भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। एक first cycle complete, second cycle complete. अब हमारा काउंटर देखते हैं, फाइव था, five minus one equals to four, यानी नॉट इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि अब दोबारा से हम फिर यही लूप रिपीट करेंगे ये वाला, ठीक है। अब फिर हम क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करते हैं, क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करते हैं, क्या आया है वन ज़ीरो, ठीक है फ्रेंड्स, वन ज़ीरो आया। अब आप यहाँ लूप में देख पा रहे होगे फ्लो चार्ट में कि वन ज़ीरो, जब क्यू ज़ीरो क्यू वन को कंपेयर करने पे वन ज़ीरो कुछ इस तरीके से हमारा रिजल्ट आता है, तो हमें क्या परफॉर्म करना होता है, A C equals to A C minus M, ठीक है, A C equals to A C minus M, okay. अब हम ये देखते हैं कि ए सी हमारा क्या है, ये है, यानी कि zero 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 zero, ठीक है। अब माइनस एम की वैल्यू फ्रेंड्स हम यहाँ से देखते हैं जो हमने निकाल रखा है, हमारे माइनस एम की वैल्यू क्या है, थर्टीन की बाइनरी, ठीक है। थर्टीन की बाइनरी क्या है friends, zero zero one one zero one, ठीक है। इसको हमें ऐड कर देना है, ओके।
Zero one one zero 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 one one zero zero, ये हमारी करंट एसी की वैल्यू आई है। ठीक है फ्रेंड्स, अब करंट एसी की जो वैल्यू है वो हम यहाँ पुट कर देंगे, यानी कि zero zero one one zero one. Okay, Q zero की भी वैल्यू एज इट इज उतार लेंगे और क्यू वन की भी वैल्यू उतार लेंगे सेम। ठीक है, अब उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ऑपरेशन इनके बाद परफॉर्म होगा, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हो इस ऑपरेशन के बाद अरिथमेटिक शिफ्ट राइट यानी कि ए एस आर परफॉर्म होना है, यानी वन बिट राइट शिफ्ट। तो ये बिट इधर चली जाएगी राइट, ये बिट आपकी यहाँ आ जाएगी। ओके, फिर ये सारी बिट जो है एक बिट राइट शिफ्ट होंगी, यानी कुछ इस तरीके से वन ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ये वन यहाँ आ जाएगा। ठीक है, ये सभी बिट भी वन बिट राइट शिफ्ट होंगे, यानी zero one one zero zero और ये ज़ीरो भी एच टी यहाँ आ जाएगा, कुछ इस तरीके से। ओके फ्रेंड्स, तो हमारा थर्ड साइकिल भी इस तरीके से कंप्लीट होता है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अब हम फोर्थ साइकिल सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। फिर ये हमने हमारे पास जो भी आया है A C Q zero Q one की वैल्यू हमने सेम यहाँ पर पुट कर दी है। अब हम देखते हैं क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करते हैं। ठीक है, तो हमारे पास कुछ रिजल्ट इस तरीके से आता है वन वन। ठीक है फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हो क्यू ज़ीरो क्यू वन को कंपेयर करने पे जब वन वन आता है तो हमें सिर्फ अरिथमेटिक शिफ्ट राइट परफॉर्म करना होता है, A S R. Okay friends, तो ये सभी बिट जो है वन बिट राइट शिफ्ट हो जाएंगी, ये बिट इधर चली जाएगी, ये वन यहाँ आ जाएगा और ये सभी बिट वन बिट राइट कुछ इस तरीके से शिफ्ट हो जाएंगी, ये ज़ीरो आपका यहाँ आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, और ये सब भी bit one bit right shift होंगे कुछ इस तरीके से और ये ज़ीरो एच टी यहाँ आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारा ये फोर्थ साइकिल कंप्लीट होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको पता होगा कि जो आपका काउंटर है फ्रेंड्स वो सिक्स बिट था। ठीक है, तो अभी आप फोर्थ साइकिल कंप्लीट किए हो, यानी कि यानी कि आप कुछ इस तरीके से देख सकते हो three minus one equals to two, यानी अभी दो साइकिल और बाकी है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, या फिर इस तरीके से देख सकते हो कि आपका सिक्स बिट है रजिस्टर, तो सिक्स माइनस आपने फोर्थ साइकिल कंप्लीट किया फ्रेंड्स, यहाँ पर six minus four equals to आपका क्या है टू, यानी अभी दो साइकिल और करेंगे तब हमें हमारा रिजल्ट मिलेगा। ओके फ्रेंड्स, चलिए हम फिफ्थ साइकिल स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स अब हम फिर क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करेंगे तो हमारे पास क्या आया है ज़ीरो वन। ठीक है, ज़ीरो वन, जैसा कि आप फ्लो चार्ट में यहाँ देख पा रहे होंगे, जब क्यू ज़ीरो क्यू वन को कंपेयर करने के बाद ज़ीरो वन आता है तो हमें क्या परफॉर्म करना होता है, A C equals to A C plus M. Okay, तो हमें क्या करना है, A C equals to A C plus M, ठीक है फ्रेंड्स। अब ए सी की हमारी वैल्यू करंट क्या है, ये है, यानी कि zero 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 one one, ठीक है फ्रेंड्स। अब एम की वैल्यू क्या है, जैसा कि आपने यहाँ सारी वैल्यू ऑलरेडी निकाल रखी है, तो एम की वैल्यू क्या है, माइनस थर्टीन, और माइनस थर्टीन की जो बाइनरी होगी यानी कि ये one one zero zero one one, ठीक है, आप इसको ऐड कर दोगे। ए सी, जो ए सी की करंट वैल्यू है यानी कि ये, और प्लस एम यानी कि जो आपने वैल्यू निकाल रखी है पॉजिटिव में एम की वैल्यू माइनस थर्टीन थी और उसकी बाइनरी ये है, ठीक है। इन दोनों को जब आप ऐड कर दोगे तो आपको करंट एसी की वैल्यू आ जाएगी। चलिए हम ऐड करते हैं, one one zero one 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 zero one one और वन कैरी, ठीक है, one zero one zero one one. Okay friends, ये आपकी करंट एसी की वैल्यू आ गई। चलिए हम इसको यहाँ लिख लेते हैं, जो एसी की वैल्यू है one one zero one one zero, ठीक है। क्यू ज़ीरो की वैल्यू हम यहाँ ऑलरेडी ऐसे सेम पुट कर देते हैं, zero one zero zero one zero, और क्यू वन की भी वैल्यू सेम हम पुट कर देते हैं। तो एक ऑपरेशन तो हमारा ये हो गया इस सिचुएशन में, ठीक है फ्रेंड्स। और दूसरा ऑपरेशन जैसा कि आप फ्लो चार्ट पे देख पा रहे हो कि कुछ भी करने के बाद लास्ट में हमें ए एस आर ही परफॉर्म करना है। तो सेकेंड ऑपरेशन ए एस आर, ठीक है। अब इसको हम वन बिट राइट शिफ्ट करते हैं, ये बिट इधर चली जाएगी, ये आपका यहाँ आ जाएगा zero one zero zero one zero और ये ज़ीरो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। इन सबको भी करते हैं वन वन ज़ीरो वन वन और ये वन एज इट इज़ यहाँ आ जाएगा। फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा फिफ्थ साइकिल कंप्लीट होता है, ठीक है। अब हमारा काउंटर क्या है, two minus one equals to one not equal to zero. अभी हमें एक साइकिल और परफॉर्म करना है, उसके बाद हमारे हमारा रिजल्ट मिलेगा। चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं यहाँ हमारा क्यू ज़ीरो और क्यू वन क्या है, क्यू ज़ीरो और Q one equals to one zero one zero. जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हो क्यू ज़ीरो और क्यू वन को कंपेयर करने के बाद अगर हमारे पास वन ज़ीरो आता है तो हमें क्या परफॉर्म करना होता है, A C equals to A C minus M perform करना होता है, ठीक है फ्रेंड्स। क्या करना होता है, A C equals to A C minus M, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हो। ओके, अब हमारी करंट ए सी की वैल्यू क्या है, ये है, ठीक है, क्या है one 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 zero one one, ठीक है। माइनस एम की हमारे पास क्या वैल्यू है फ्रेंड्स, आप यहाँ से देख लो, माइनस एम की वैल्यू थर्टीन की बाइनरी यानी कि zero zero one one zero one. Okay, इनको हमें ऐड कर देना है। चलिए हम ऐड करते हैं, ठीक है friends, one one zero one carry one one zero one carry one one zero one carry ऐड करने के बाद, ठीक है, और लास्ट में आपकी वन कैरी आ जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो हम Multiplication के केस में क्या करते हैं, कैरी को डिस्कार्ड कर देते हैं, ठीक है। और आपके पास जो करंट एसी की वैल्यू आई है वो क्या आई है, zero zero one zero zero zero. Okay friends, इसके बाद क्या करना है, आपको जो करंट एसी की वैल्यू आई है, यानी जो आपकी कैरी आई है उसको आप डिस्कार्ड कर दोगे, करंट एसी की वैल्यू आप यहाँ पुट करोगे एसी में zero zero one zero zero zero, ठीक है। क्यू ज़ीरो की जो वैल्यू है उसको आप यहाँ सेम लिखोगे zero zero one zero zero one, और क्यू वन की भी वैल्यू ज़ीरो यहाँ लिखोगे। लास्ट में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, ए एस आर परफॉर्म करना है। ओके, ए एस आर आपको लास्ट में परफॉर्म करना है, वन बिट राइट शिफ्ट करना है, यानी ये ज़ीरो इधर चला जाएगा, ये वन यहाँ आ जाएगा, सभी bit one bit right shift होंगे इस तरीके से वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, और ये ज़ीरो आपका यहाँ आ गया, ठीक है। ऐसे सेम ये भी bit one bit right shift होगी और ये ज़ीरो यहाँ भी आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपकी सिक्स साइकिल कंप्लीट होती है, यानी कि अगर आप काउंटर की वैल्यू देखो यहाँ वन था तो one minus one equals to zero, ठीक है। अब आप फ्लो चार्ट में देख सकते हो काउंटर आपका ज़ीरो हो चुका है, it means कि आपका प्रोसेस एंड करना है। चलिए फ्रेंड्स, कॉन्ग्रेचुलेसन्स, आपको आपका रिजल्ट मिल गया है। अब हम रिजल्ट कैलकुलेट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए कि आपका रिजल्ट जो है कहाँ से कितना कैलकुलेट होगा। जो ये आपका क्यू वन है इसे हटा देंगे आप, ठीक है। सिर्फ ए सी और क्यू में जो भी वैल्यू स्टोर होगी, ठीक है, वही आपका रिजल्ट होगा। यानी कि सिर्फ इतना ए सी और क्यू में जो भी आपकी वैल्यू स्टोर होगी, जो भी डिजिट स्टोर होगी, सिर्फ आपका उतना ही रिजल्ट होगा। चलिए हम कैलकुलेट करते हैं, देखते हैं ये कितने की बाइनरी है, ठीक है। इसको आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो, जैसे टू की पावर अगर करेंगे टू की पावर ज़ीरो, ठीक है, मल्टीप्लाई ज़ीरो मल्टीप्लाई बाई टू की power one, one multiply by two की power two, zero multiply by two की power three, zero multiply by two की power four, zero multiply by two की पावर फाइव, ठीक है। इसे देखते हैं, ज़ीरो मल्टीप्लाई बाई टू की power six, zero multiply by two की power seven, zero multiply by two की power eight, zero multiply by two की power nine, zero multiply by two की power ten, zero multiply by two की power eleven. Okay friends, friends इस तरीके से ही आप इसका डेसिमल कैलकुलेट करते हो, बाइनरी टू डेसिमल, ठीक है। अब ये सब जितने ज़ीरो हैं, ज़ीरो की पावर टू, ये सारी जितने हैं ये ज़ीरो हो जाएंगे। अब टू की पावर टू यानी कि four multiply by one, it means ये फोर यहाँ से आ गया, और यहाँ से आपका क्या आ गया, वन मल्टीप्लाई बाई टू की पावर एट, जो ये है, ठीक है फ्रेंड्स। इन दोनों का आप एडिशन कर लोगे, टू की power eight multiply by one यानी टू फिफ्टी सिक्स।
प्लस फोर यानी कि टू सिक्सटी। ठीक है फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पहले ही यहाँ देख लिया होगा आपने कि minus thirteen multiply by minus twenty is equals to two sixty आपका आंसर आना है। अब माइनस माइनस का जब आप Multiplication करोगे तो आपका प्रोडक्ट जो है वो पॉजिटिव में आएगा और आपका यहाँ आंसर भी देखिए टू सिक्सटी आ गया है। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। ठीक है फ्रेंड्स, मैक्सिमम बिट आपकी जितनी होगी, ठीक है, फाइव बिट में आप ट्वेंटी को कैलकुलेट कर सकते हो, ट्वेंटी को लिख सकते हो, तो एक बिट आप एक्स्ट्रा लेकर चलोगे और आपको आपका रिजल्ट आ जाएगा। ओके, आई होप आपको जो है ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपके पास कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख कर पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.